हेलो फ्रेंड्स, Jamshed Zone में आपका स्वागत है। मैं हूं zeba। दोस्तों, आज मैं aam ka achar बनाने जा रही हूं। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, साथ ही Bell Icon को भी प्रेस करें ताकि मेरी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको पहले मिले। तो चलिए शुरू करते हैं। aam ka achar बनाने के लिए मैंने तीन केजी कच्चा आम लिया है, जिसे मैंने अच्छे से धो लिया है। अब इसे टुकड़ों में कट कर लेना है। मैंने सारे आमों को कट करने के बाद इसे अच्छे से धो लिया है, क्योंकि आम कट करने के वक्त इसमें से जो चोप निकलता है उसे धो लेना है। फिर मैंने इसका सारा पानी निकाल दिया है। अब इसे दो से तीन घंटों के लिए धूप में सुखा लेना है। मैंने आम के सारे टुकड़ों को धूप में सूखने के लिए रख दिया है। आप जब achar बनाने जाएं तो मौसम देख लें। अगर बारिश वाला मौसम हो तो achar बनाना स्टार्ट नहीं करें, धूप वाला मौसम हो तो ही बनाएं, नहीं तो achar ख़राब हो जाएगा। मैंने कटे हुए आम को दो घंटे तक धूप में सुखा लिया है। अब इसमें टू टेबल स्पून हल्दी पाउडर डाल देना है, टू टेबल स्पून नमक। अब नमक और हल्दी को अच्छे से मिक्स करना है। मैंने हल्दी पाउडर और नमक को दोनों हाथों से अच्छे से मिक्स कर दिया है। हल्दी और नमक डालने के बाद आम के पीसेस गलने शुरू हो जाते हैं, इसलिए इसे इसी बर्तन में दो घंटे और धूप में डालना है और थोड़ी-थोड़ी देर में इसे उलट-पलट कर देना है ताकि आम गल कर जो पानी छोड़े वो सूखता जाए। हल्दी और नमक लगाने के बाद मैंने आम के क्यूब्स को दो घंटे और सुखा लिया है। मैंने एल्युमिनियम के बर्तन से आम के क्यूब्स को निकाल लिया है। मैंने इसे स्टील के बर्तन में रख दिया है। एल्युमिनियम के बर्तन में दाग लगने के चांस रहते हैं। अब आम के क्यूब्स को कल सुबह तक के लिए ढककर रख देना है ताकि अच्छे से गल जाए। कल सुबह जब धूप होगी तो इसे फिर से सुखाना है। aam ka achar बनाने का आज दूसरा दिन है। मैंने कल शाम से इसे ढककर ऐसे ही रखा था। अब इसे धूप में चार से पाँच घंटे तक अच्छे से सुखा लेना है। मैंने आम के क्यूब्स को धूप में डाल दिया है। अब इसे चार से पाँच घंटों तक अच्छे से सुखा लेना है। आम के क्यूब्स ने रात भर में थोड़ा ही पानी छोड़ा है, क्योंकि मैंने कल जब हल्दी नमक लगाया था उसके बाद दो घंटों तक धूप में उलट-पलट करके सुखाया था।
जब तक आम के क्यूब्स धूप में सूख रहे हैं, इधर अचार का मसाला रेडी कर लेना है। एक प्याली सूखी लाल मिर्च। सूखी लाल मिर्च आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। फाइव टेबल स्पून पीली वाली सरसों, आप काली वाली सरसों भी डाल सकते हैं। फोर टेबल स्पून नमक, थ्री टेबल स्पून मेथी, थ्री टेबल स्पून सौंफ, टू टेबल स्पून ज़ीरा, टू टेबल स्पून काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, वन टेबल स्पून हल्दी पाउडर, थ्री टेबल स्पून अजवाइन, टू टेबल स्पून कलौंजी। फ्राई पैन गरम हो गया है। अब इसमें सूखी लाल मिर्च को भून लेना है। मैंने फ्लेम को लो रखा है। मैंने सूखी लाल मिर्च को एक मिनट तक लो फ्लेम पर भून लिया है। अब इसे निकाल लेना है। फ्लेम को लो ही रखना है। अब इसमें मेथी डाल देना है। मैंने मेथी को भी एक मिनट तक लो फ्लेम पर भून लिया है। अब इसमें सौंफ डालना है, फिर ज़ीरा भी डाल देना है। सौंफ और ज़ीरा को 20 सेकेंड्स भूनने के बाद इसमें सरसों डाल देना है। फ्लेम को लो ही रखना है। सरसों डालने के बाद मैंने 40 सेकेंड्स तक भून लिया है। अब इसे निकाल लेना है। अब इसमें अजवाइन डालना है, फिर कलौंजी। अब मैं फ्लेम ऑफ कर रही हूँ। अजवाइन और कलौंजी को पीसना नहीं है, इसे साबुत ही अचार में डालना है। फ्लेम ऑफ करने के बाद भी थोड़ी देर इसे चला देना है। भुने हुए आइटम्स ठंडे हो गए हैं। अब इन्हें पीस लेना है। सबसे पहले सूखी लाल मिर्च पीसना है। सूखी लाल मिर्च मैंने पीस लिया है। अब इसमें भुने हुए आइटम्स को डालकर पीस लेना है। सरसों, मेथी, ज़ीरा, सौंफ, हल्का दरदरा टाइप में पीसा है।
मैंने अचार के क्यूब्स को पाँच घंटे तक धूप में अच्छे से सुखा लिया है। अब ये मसाला लगने के लिए बिल्कुल रेडी हो गया है। मैंने एक लीटर सरसों के तेल को एक मिनट तक हाई फ्लेम पर गरम कर लिया है। अब यह ठंडा हो चुका है। इसे ठंडा करके ही अचार में डालना है। अब मसालों को पूरी तरह रेडी कर लेना है। नमक डालना है। अचार में नमक की क्वांटिटी थोड़ा ज़्यादा रहती है तो अचार जल्दी ख़राब नहीं होता है। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालिएगा। कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। अगर आप कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर नहीं भी डालें तो कोई बात नहीं है। हल्दी पाउडर, भुनी हुई कलौंजी, अजवाइन, इन सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। मैंने सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब मसालों में सरसों का तेल डालना है, अच्छे से मिक्स करना है। थोड़ा सा और तेल डालना है, फिर अच्छे से मिक्स करना है। मैंने तेल और मसालों को अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। इसे इतना ही गीला रखना है, इससे ज़्यादा नहीं। अब हमारा मसाला बनकर रेडी हो गया है। अब मैं आम के क्यूब्स पर मसाला लगाने जा रही हूँ। इसी तरह बाकी सभी पीसेस को रेडी कर लेना है।
मैंने आम के सारे क्यूब्स पर मसाला लगा दिया है। आम के क्यूब्स पर मसाला लगाने के वक्त अगर आपके हाथ में मिर्ची लगे तो आप ग्लव्स का यूज़ कर सकती हैं। ज़्यादा दिन चलने वाला अचार और टेस्टी अचार बनाने के लिए थोड़ी मेहनत तो करनी ही पड़ेगी। मैंने तीन के जी आम के लिए परफेक्ट मसाला लिया था। अच्छी तरह से सारे क्यूब्स पर मसाले लग गए हैं। अब हमारा aam ka achar बनकर रेडी हो गया है, लेकिन अभी इसे एक घंटा तक धूप में सुखाना है। इसी बर्तन में ऐसे ही रखकर सुखा लेना है। उसके बाद इसे शीशे के जार में रखना है। एक घंटा हो चुका है मसाला लगने के बाद अचार को धूप में सुखाते हुए। अब अचार को शीशे के जार में रख देना है। एक एक पीस करके डालना है। शीशे के जार में ही अचार को रखना है। अचार रखने के पहले जार को अच्छे से धोकर धूप में सुखा लेना है ताकि पानी पूरी तरह से सूख जाए। मैंने अचार के सारे पीसेस को जार में रख दिया है। अब इसमें बाकी जो सरसों तेल था उसे डाल देना है। मैंने तेल को जार में डाल दिया है। अभी इसे धूप में सुखाने से अचार गल कर और कम होगा। अब इसे चार से पाँच दिनों तक धूप में सुखाना है। जार को खोलकर उसके ऊपर कोई साफ कपड़ा से ढककर ताकि धूल वगैरह अंदर ना जाए। इसे धूप में डालने से पहले तेल को चारों तरफ फैला देना है, ऐसे घुमा घुमा कर। और अचार को भी थोड़ा ऐसे हिला हिला कर। अब हमारा aam ka achar बनके रेडी हो गया है।